नीमत जिले के जावत विकास खंड के डीकेन की प्रशाशन की अधिकारी पर ना तो न्याले का आदिश काम कर रहा है और ना यी मुख्यमंत्री कमलनात का आदिश हालत यह है कि शाश की जमिन पर अवेद कबसे नई हट पा रहे हैं जिसका नतीजा यह है कि अब लोगों को धरने पर आना पड़ रहा है डीकेन में शाश की जमिन से कबजा हटाने की लड़ाई लड़ रहे पूरुपाशद ने मंगलवार को SBM और कलेक्टर के नाम ज्यापन देकर आमरेन अंशन कंदे का एलान किया है जिसके बाद अब पूरुपाशद अपनी पत्नी के साथ गुरुवार सुबह से कलेक्टर में अंशन पर बेठाए जिसे 24 घंटे से उप्फर का समय हो गया है पूरुपाशद का कहना है कि वह वहां से अतिकरमन हटाने के बाद य शिकायत करता जगनात रामनान तेली दुवारा शिकायत की गई थी तो उसकी शिकायत पर तेसिल्दार मोदय अनिल्बाना दुवारा चौदा जुलाई 2015 को वह दुखाने गिराई दी गई उन्हें गिराई तो मेरी पत्नी करपा अखेली थी और समय दिया था उनको तो एक दिन पूर्वी खर गयो मेरी गेर मोजुद्धी में और कोई आराई साब का उसमें यह भी नहीं सिमांकन वगेरा दिपोटा नहीं है के वल पत्वारी ने मनमाना पंचनामान इन नगर पंचायत ने डोनों ने मिलके बना दी मैने कलेक्टर मोद है कि समक्सी शिकायत भी करी शाष्किय दिवक्ता को आप फिर भी करें उस मेटर में शाषिन की भूनी हटाना है फिर उन्होंने तीन साल ऐसी निकले फिर मेने हाइपोट पिडिशन दायर कर रखी दी दोजार पंदरा में एक वहां भी दायर करें फिर उसमें सुनवे हुई फिर यह था इस्तिदी का आदेश समाप्त हो गया दोजार गुनिस से पहली हो गया फिर वहां से भी रिमाइंडर चाट-चार बार हो गया हाई को आज दिन तक नहीं गिराया जा रहा है बागी कातिक जर्मन है वो सारा गिराया जाए फिर उस जमीन का क्या करना जो शाशन जो भी उचित समझे इस जम हो देदीपक जी चोहान से मिला इसे गए दोनों जने पत्ति-पत्नी गए तो बोले कि मेरे को समय नहीं अभी पहले तेश्चोईज मुकरर करी थी तेसिलदार साब ने दो बोले कि तुम ज्यादा पिछे लगए तो हम दो मुईने भी कारवई नहीं करेंगे तो फिर मैंने उसी समय वहां याति जी कि वहां मगिल साप के वहां अवेदन टाइप करवाया और एज जम मौदे को भी दिया और यहां कलेक्टर मौदे को भी पस्तुत किया जन सुमें म मौदाई बेटा थे साप उनको दिया उनको जानकरी में है पूरा मेटर फिर मैं साप से मिलना चाहता था जो डारेक्ट साप को दिया मैंने आवधन और चोईस गंटे का उसमें समय डाला था मैंने कि मेरा निराकन किया जाए जब तक नियोगान निजम में मुझे मज़े प्रूब